Lalu Prasad Yadav जब जेल से बाहर निकले तो उनके सामने एक बड़ी चुनौती थी कि अपने पार्टी को किसी तरीके से मजबूत किया जाए, क्योंकि उनकी पार्टी Lok Sabha में बिल्कुल जीरो पर आउट हो चुकी थी। Lok Sabha में उनकी पार्टी के एक भी सांसद नहीं पहुंच पाए थे, तो ऐसे में एक बड़ी चुनौती थी। उन्होंने अपने बेटे से बात की तो बेटे ने कहा कि विधानसभा हम समझ पाते हैं, Lok Sabha मेरे बस की बात नहीं है। तब Lalu Yadav ने अपने बेटे से कहा था कि अगर तुमको Lok Sabha जीतना है तो क्षेत्र में जाना पड़ेगा, जमीन पर बैठना पड़ेगा, लोगों से बातचीत करनी पड़ेगी, और जब बातचीत करोगे तब तुम्हें समझ में आएगा कि तुम्हारी पार्टी जीरो पर आउट क्यों हुई है और इस जीरो को किस तरीके से नंबर में कन्वर्ट करना है। यानी अगर अभी राजद जीरो पर है तो उसे पाँच या दस या फिर दो चार में कैसे कन्वर्ट करना है, ये जो नॉलेज है, ये जो ज्ञान है, वो Lalu Prasad Yadav ने Tejashwi Yadav को दे दिया है और Tejashwi Yadav ने उस ज्ञान को अब जमीन पर उतारने जा रहे हैं। Lalu Prasad Yadav के कहे अनुसार तेजस्वी या अब क्षेत्र में घूमेंगे। जन विश्वास यात्रा ये तो बस एक बहाना है ये कहने के लिए कि Nitish Kumar ने धोखा दिया, इसलिए ये जन विश्वास यात्रा हम निकाल रहे हैं। मेन मकसद तो इस जन विश्वास यात्रा का ये है कि वो चाहते हैं कि हम क्षेत्र में जाकर जनता के बीच में अपने मुद्दों को रखें, हम बताएं कि हम जब सरकार में आए तो सत्रह महीनों में हमने क्या कुछ किया है। और आज अगर Bihar से राजद का Lok Sabha सांसद होता तो किस तरीके से मुस्तैदी से अपनी बातों को सदन के अंदर रखता। इसीलिए तो Tejashwi Yadav ने सदन में दो राजद के सबसे बुद्धिजीवी व्यक्तियों को भेजा है, सबसे पढ़े लिखे व्यक्तियों को भेजा है। एक का नाम मनोज झा है, दूसरे का नाम संजय यादव है। संजय यादव भी पढ़े लिखे व्यक्ति हैं, Tejashwi Yadav के राजनीतिक सलाहकार रह चुके हैं। हाँ, हालांकि उनके, उनका विद्रोह जरूर हो रहा है उनकी वजह से राजद के अंदर कि उनको क्यों भेजा गया, वो मुसलमान का सीट था उस पर यादव को क्यों भेजा गया, उस पर भी हम चर्चा करेंगे। लेकिन खास चर्चा ये है कि Tejashwi Yadav ने अपने पिता से गुरु मंत्र लेकर अब क्षेत्र में उतरने का फैसला जो है वो सही तरीके से किया है। क्षेत्र में घूमेंगे, तमाम जिले में जाएंगे, वहां पर जन विश्वास यात्रा करेंगे। नौ दिन की ये यात्रा है। इस नौ दिन की यात्रा में Tejashwi Yadav अपने आप को इतना मजबूत बना लेंगे कि कोई उनके सामने टिक नहीं पाएगा। और ऐसे भी सदन में तेजस्वी ने कहा था कि जो झंडा Nitish Kumar लेकर चले थे नरेंद्र modi को उखाड़ने के लिए, वो झंडा अब तेजस्वी लेकर चलेंगे और Bihar में नरेंद्र modi को घुसने नहीं देंगे। तो क्या वाकई में ऐसा होगा? चालीसों Lok Sabha क्षेत्र जो है वो Tejashwi Yadav कवर कर रहे हैं। चालीस Lok Sabha क्षेत्र में उनकी एक तरीके से कहें तो जनविश्वास ये रैली जो है वो होनी है, जनसभा जो है वो होने वाली है। सभी के पास जाएंगे, बातचीत करेंगे, बातचीत करके वो समझेंगे कि आखिर पूरा मामला क्या है, क्यों राजद जीरो पर आउट हुई थी, चूक कहाँ हुई थी। इन तमाम चीज़ों को tejashwi yadav जनता के बीच लेकर जाएंगे और ये lalu prasad yadav का गुरु मंत्र है। tejashwi yadav जब क्षेत्र में घूमेंगे तो वो लोगों के बीच जाकर ये भी महसूस करेंगे कि विधानसभा में हम कितने मजबूत हो पाएंगे, Lok Sabha में हमारे पास कितनी सीटें जो हैं वो आएंगी। और ये यात्रा होनी ही थी, लेकिन एक बहाना ये भी मिल गया कि nitish kumar ने हमें धोखा दे दिया। तो अब देखिए क्या होता है। बहरहाल इस खबर में इतना ही। बने रहे हमारे साथ और देखते रहें The India Top.